दोस्तों स्वागत है आप सभी का World Affairs चैनल पर और स्टार्ट करते हैं अपने आज के करंट अफेयर डेली बेसिस पर। यहाँ पर आप quick points, organisation, special day, MCQ details, news of the day और पीवाईक्यूज कवर कर सकते हैं। ये मेरा Telegram channel Aman sir wifistudy, इस पर आप कनेक्ट करिए PDF और लिंक्स के लिए। चलिए स्टार्ट करते हैं अपने आज के क्वेश्चंस। देखिए, रूरल एंटरप्राइज एक्सेलरेशन प्रोग्राम सात जो है ये स्टार्ट किया गया। सवाल पूछा गया किस स्टेट या यूनियन टेरिटरी के द्वारा, तो इस क्वेश्चन का आंसर है कि ये जम्मू कश्मीर यूनियन टेरिटरी के द्वारा जो है लॉन्च किया गया। अब इसे लॉन्च एग्जैक्टली किया किसने? जम्मू कश्मीर के जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं मनोज सिन्हा जी, इनके द्वारा इसे इनॉग्रेट किया गया। अब इसमें है क्या, ये जो सात इनिशिएटिव है ये महिलाओं की हेल्प के लिए है जो कि सेल्फ हेल्प ग्रुप से एसोसिएटेड हैं। डेफिनेटली अगर मैं जम्मू कश्मीर की बात करूं तो 48,000 के अराउंड सेल्फ हेल्प ग्रुप्स है, जिसमें 4 लाख के अराउंड महिलाएं जो है कनेक्टेड हैं। अब जो महिलाएं सेल्फ हेल्प ग्रुप से कनेक्टेड हैं उनको मार्केट लिंकेज प्रोवाइड कराने के लिए ये इनिशिएटिव साथ जो है स्टार्ट स्टार्ट किया गया कि उनके जो लोकल हैंडमेड प्रोडक्ट्स हैं, जो लोकल मेड प्रोडक्ट्स हैं, उनको प्रमोट किया जा सकता है। इससे फ़ायदा क्या होगा? देखिए, सात इनिशिएटिव का एम है कि जो उनकी लाइवलीहुड है महिलाओं की उसे एक्सेलरेट किया जाए, है ना। तो डेफिनेटली ये मार्केट प्रोडक्ट्स को, ठीक है, और प्रमोट करके उनकी लाइवलीहुड को जो है, ठीक है, प्रमोट किया जा सकता है, उसको इंक्रीज़ किया जा सकता है। उनको कुछ स्किल ट्रेनिंग भी प्रोवाइड की जाएगी साथ के इनिशिएटिव के अंतर्गत, जिसमें जो है, ठीक है, कमिंग ईयर में जो बेनिफिट्स इनको होगा, फाइनेंशियल बेनिफिट्स भी होंगे और स्किल्स तो ऑब्वियसली इंप्रूव होंगी। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। हाल फिलहाल में रेमोन मैग्सेसे अवार्ड जो है कितने रिसिपेंट्स को मिलने वाला है 2021 का, ठीक है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, कितने रेसिपेंट? तो आंसर है पाँच। पांच में से कुछ फेमस नाम मैं आपको अभी बताता हूँ विद the image. देखिए, जो पहले फेमस व्यक्ति हैं जिनको ये अवार्ड मिलने वाला है, ये हैं एक ह्यूमैनिटेरियन वर्कर हैं, ठीक है, अमेरिका से स्टीवन म्यूनिच, इनका नाम जो है फेमस है, ठीक है, ये इनकी, ठीक है, शख्सियत आप देख सकते हैं इमेज, ठीक है। उसके बाद है फिरदौसी कादिर, डॉक्टर हैं ये, ठीक है, ये, ठीक है, तो बांग्लादेश से हैं ये, Bangladeshi vaccine scientist doctor Firdausi Kadir, इनको भी जो है ये अवार्ड मिलने वाला है। और तीसरा है, ठीक है, फिलिपिना फिशर, जो कि ये हैं, ठीक है। तो ये तीन फेमस व्यक्ति हैं जिनको इस बार जो ये अवार्ड मिल रहा है। बाकी टोटल रिसिपेंट क्या है, पांच हैं। अगर मैं बात करूं ये जो अवार्ड है, देखिए लास्ट लास्ट इन रवीश कुमार जी को भी मिला था, आपको पता ही होगा। ये इसका एस्टेब्लिशमेंट इस अवार्ड का 1958 में हुआ। सेवन्थ फिलिपीन प्रेसिडेंट थे, ठीक है, रेमोन मैग्सेसे, उनके नाम पर इस अवार्ड को रखा गया। ये एशिया का मोस्ट प्रेस्टीजियस प्राइज़ माना जाता है और इस पूरे एशिया के एरिया में इसे नोबेल प्राइज़ का इक्विवेलेंट भी माना जाता है। तो डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। हाल फिलहाल में central board of direct taxes के नए चेयरमैन बनाए गए हैं। आंसर क्या है इस क्वेश्चन का? तो नए चेयरमैन बनाए गए जेबी मोहपात्रा। देखिए, अगर मैं जेबी मोहपात्रा की बात करूँ तो एक सीनियर ब्यूरोक्रेट हैं, ठीक है, जिनको ये जो है पोजीशन सौंपी गई है। मोहपात्रा nineteen eighty, 1985 बैच के इंडियन रेवेन्यू सर्विसेज के इनकम टैक्स ऑफिसर, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। और ये पूरा जो अपॉइंटमेंट डिसाइड करते हैं the appointment committee of cabinet जो है ये अप्रूव करती है, है ना। तो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, चलिए पूछा जा सकता है आपको। इसमें एग्जैक्टली उनका जो पोजीशन है पता होना चाहिए कि किनको अपॉइंट किया गया है। देखिए ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। हाल फिलहाल में bird photographer of the year जो है 2021 किसे मिला? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बिल्कुल क्लियर कट फैक्ट है, आपको मिल सकता है। और किन्हें मिला है ये, ठीक है, अलेजेंड्रो प्रेटो को मिला है। देखिए मैं आपको इमेज दिखाता हूँ जो जिसकी वजह से, जिस इमेज की वजह से, जिस फोटोग्राफी की वजह से इन्हें अवार्ड मिला। तो ये है, ये इमेज आप देख सकते हैं, ये एग्जैक्टली यूएस मैक्सिको के बॉर्डर वॉल्स हैं जहाँ पर एक बर्ड, ठीक है, यू कैन सी दिस. तो ये डेफिनेटली एक बहुत मेस्मराइजिंग इमेज है। अगर मैं बात करूं कि इनका कंपटीशन किनके साथ था, इस पूरे कंपटीशन के लिए 22,000 एंट्रीज आई थी 73 कंट्रीज से, जिसमें से इन्हें चुना गया है। और इनकी जो इमेज है इसका नाम ब्लॉक्ड रखा गया है, ठीक है। The image has been given the title blocked. Important question है, पूछा जा सकता है, ठीक है। और इसका अवार्ड क्या है, 5000 के आसपास इसका अवार्ड है डेफिनेटली, है ना। तो इसी वजह से इन्हें मिला है। इमेज बहुत प्यारी है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिए, व्यक्ति का नाम याद रखेगा, ठीक है, अलेजेंड्रो प्रेटो, क्वेश्चन आ सकता है। चलिए स्काई स्क्रैपर डे किस दिन ऑब्जर्व किया जाता है, तो ये आसान है क्वेश्चन, ठीक है, 3 सितंबर को ये ऑब्जर्व किया जाता है। इसका बहुत अच्छा डिटेल है जो हम आपको अभी बताएंगे। देखिए पहली बात तो ये ऑब्जर्व किया जाता है 3 सितंबर को, है ना। दूसरा ये किनके बर्थ एनिवर्सरी पे, तो लुइस एच सोलिवन जो है इनको father of modern skyscraper कहा जाता है, जिसकी वजह से इस दिन जो है इनके बर्थ पर जो है ये ऑब्जर्व किया जाता है। देखिए अगर मैं बात करूँ, ये जो टर्म है पहली बार यूएसए में सुनने को मिला 1880s में। देखिए आप सभी जानते हैं कि स्काई स्क्रैपर जो होते हैं, जैसे मान लीजिए बहुत सारी बिल्डिंग है, उसमें जो सबसे हाईएस्ट बिल्डिंग होगी उसी को हम ये टर्म देते हैं, ठीक है। अमूमन चालीस, 40 जो है इस समय लीस्ट लेवल है, ठीक है, ये काउंट करने का ऑन एन एवरेज। और डेफिनेटली हमारी जो शहर हैं वहाँ पे स्पेस को प्रिजर्व करने में हेल्प करता है, जिससे डेफिनेटली अगर जितना हाइट पे होगा उतना स्पेस प्रिजर्व बचेगा, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन आ सकता है। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, इनोवेशन मिशन पंजाब कौन सी गवर्नमेंट के द्वारा, खैर ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है कि इनोवेशन मिशन पंजाब है तो गवर्नमेंट ऑफ पंजाब के द्वारा ही लॉन्च किया जाएगा। इसका डिटेल देखते हैं। देखिए ये जो पूरा मिशन स्टार्ट हुआ है इसको किसने लॉन्च किया, तो चीफ मिनिस्टर कैप्टन, ठीक है, अमरिंदर सिंह जी के द्वारा ही लॉन्च किया गया। अब इसका टास्क क्या है कि पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप होगी और इसमें जो है ना पंजाब में जितने भी स्टार्टअप्स हैं उनको प्रमोट किया जाएगा, ठीक है।
पंजाब में जितने भी स्टार्टअप्स हैं उनको प्रमोट किया जाएगा कि ग्लोबल इन्वेस्टर आएँ, एक्सपर्ट्स आएँ और जितने भी पंजाब के स्टार्टअप्स हैं, इनोवेशंस होने वाली हैं, उसको प्रमोट करें। इसमें सरकार क्या करने वाली है, सरकार जो है अपने डिपार्टमेंट्स की मदद से, जैसे एग्रीकल्चर हो गया, इंडस्ट्री, कॉमर्स, मंडी बोर्ड्स, इन सब की मदद से जो है स्टार्टअप्स को हेल्प करने वाली है। ठीक है, तीस करोड़ के आसपास का कैश प्राइस, कैश अमाउंट जो है और इन काइंड जो हेल्प जितनी हो सकती है उतनी ये प्रोवाइड कराएंगे। ठीक है, तो इम्पोर्टेंट है, ठीक है, स्टार्टअप्स के लिए। चलिए एक और क्वेश्चन देखिएगा, बताइए प्रोफेशन क्या था चंदन मित्रा का जिनका हाल फिलहाल में निधन हुआ है? तो बड़े फेमस व्यक्तियों में से एक थे, ये पत्रकार थे। देखिए पत्रकार होने के साथ साथ ये फॉर्मर राज्यसभा के एमपी भी रहे हैं चंदन, ठीक है, मित्रा, इनका निधन हाल फिलहाल में हुआ। क्वेश्चन इंपॉर्टेंट, 65 की एज में इनका निधन हुआ। ये जो मित्रा जी थे फॉर्मर एडिटर और मैनेजिंग डायरेक्टर थे पॉइनूर न्यूज़पेपर जो दिल्ली में, और नरेंद्र मोदी जी के द्वारा भी इनका जो है, ठीक है, इनके ऊपर ट्वीट हुआ। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, मे बी पॉसिबल पूछा है। न्यू डेवलपमेंट बैंक की अगर मैं बात करूं तो न्यू डेवलपमेंट बैंक के बोर्ड ने हाल फिलहाल में कौन सी कंट्रीज जो हैं इनको मेंबर बनाने का अनाउंसमेंट किया है? ठीक है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यूनाइटेड अरब एमिरेट ओके और बांग्लादेश, इन तीनों को ही डिसाइड किया है। ठीक है, तीनों का ही डिसाइड किया है। पूरी डिटेल देखिए। देखिए न्यू डेवलपमेंट बैंक ने एडमिट किया है कि यूए इनको तीनों को ही इन्होंने ऐड कर लिया है। पहले आप सभी जानते हैं कि न्यू डेवलपमेंट बैंक की एस्टेब्लिशमेंट ब्रिक्स के द्वारा Brazil, Russia, India, China, South Africa के द्वारा 2015 में की गई। उसके बाद अब ये हैं तीन मेंबर जो है ऐड किए गए। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है। और देखिए इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा, डेफिनेटली इन तीन देशों को ऐड करने से इसका जो वर्थ है न्यू डेवलपमेंट बैंक की वो बढ़ने वाली है। न्यू डेवलपमेंट बैंक जब से ऑपरेशन में आया तब से इन्होंने 80 प्रोजेक्ट कर दिए हैं जिसकी वैल्यू 30 बिलियन डॉलर के अराउंड है। और न्यू डेवलपमेंट बैंक के जितने भी प्रोजेक्ट्स होते हैं वो transport, water, sanitation, clean energy, इन सब पे काम करता है, जिसमें इंडिया को भी बहुत फ़ायदा होता है डेफिनेटली। तो अच्छी बात है न्यू डेवलपमेंट बैंक जितना ग्रो करेगा। एक और क्वेश्चन देखिए, कौन सा डिस्ट्रिक्ट है जहां पर, ठीक है, इंडिया का पहला डिस्ट्रिक्ट बना जहां पर तीनों स्पीसीज क्रोकोडाइल के एक साथ पाए गए और कहीं पे भी ऐसा नहीं है पॉसिबल। तो आंसर है इस क्वेश्चन का केंद्रापड़ा जो डिस्ट्रिक्ट है यहाँ पर। अब ये केंद्रापड़ा डिस्ट्रिक्ट है कहाँ पे, कौन सी स्टेट में एग्जैक्टली दिमाग में रखिए, ये उड़ीसा का डिस्ट्रिक्ट है केंद्रापड़ा डिस्ट्रिक्ट, जहाँ पर तीनों स्पीसीज, पहला gharial is the first piece of species of, ठीक है, क्रोकोडाइल, उसके बाद म्यूगर, ठीक है, साइंटिफिक नेम भी मैंने साथ में लिख दिया, और सॉल्ट वाटर क्रोकोडाइल। तो ये तीनों के तीनों पाए गए। ये कैसे पॉसिबल हुआ? इससे पहले ये दो स्पीसीज म्यूगर और सॉल्ट वाटर थे, लेकिन हाल फिलहाल पे केंद्रका में जो है एक बेबी घड़ियाल भी पाया गया, जिसकी वजह से ये पॉसिबल हो पाया। एग्जैक्टली ये जो लोकेशन है भीतरकनिका नेशनल पार्क जो है ना, ये इसी डिस्ट्रिक्ट में है, जो कि फेमस है किसके लिए, सोल्ट वाटर क्रोकोडाइल के लिए। तो ये भी याद रख सकते हैं कि भीतरकनिका नेशनल पार्क जो कि उड़ीसा में है वो सोल्ट वाटर क्रोकोडाइल के लिए फेमस है। याद रखिएगा ये तीनों स्पीसीज के नाम। एक और क्वेश्चन देखिए, कौन सा ऐसा रिपोर्ट, कौन सा ऐसा यूनिवर्सिटी है जिसने अपना रिपोर्ट दिया और कहा है कि भारत में, ठीक है, ऑन एन एवरेज इंडियन की लाइफ, कोई भी इंडियन हो उसकी लाइफ नौ साल घट चुकी है एयर पोल्यूशन की वजह से, ठीक है। ये यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के द्वारा जो है ये रिपोर्ट दी गई है। इन्होंने अभी हाल फिलहाल में एक रिपोर्ट बनाई एयर क्वालिटी लाइफ इंडेक्स। इसके तहत इन्होंने कहा कि हमारे देश में अमूमन जो है हर एक इंसान की नौ साल आयु घटी है, किसकी वजह से, एयर पोल्यूशन की वजह से। डेफिनेटली इंडिया जो है मोस्ट पॉल्यूटेड कंट्री है पूरे वर्ल्ड में, ठीक है, दुर्भाग्यपूर्ण है ये, लेकिन फिर भी ठीक है कोशिश जारी है कि ये थोड़ा कम हो, हम अदर एनर्जी सोर्सेज पे जाए जिससे पोल्यूशन कम बैठे, ठीक है। और दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ ये भी है कि इस रिपोर्ट में air quality life index report जो यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के द्वारा दी गई है, इन्होंने ये भी कहा है कि बांग्लादेश, इंडिया, नेपाल और पाकिस्तान जैसे देशों में अगर एयर पोल्यूशन को कम कर दिया जाए वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग, तो यहाँ पर एवरेज लाइफ 5.6 ईयर लॉन्गर भी हो सकती है। This is also a positive sign अगर ऐसा हो जाता है कि क्वालिटी एयर इंडेक्स जो है वो अगर अच्छा हो जाता है तो ये भी पॉसिबल है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने हाल फिलहाल में एक न्यू, ठीक है, वैल्यू मार्क जो कॉइन इशू किया है, किसकी बर्थ एनिवर्सरी पे, इस्कॉन फाउंडर की बर्थ एनिवर्सरी पे। अब सवाल ये पूछा जा रहा है कि कितने रुपए का वो सिक्का है, तो एक सौ पच्चीस रुपए का सिक्का है। आपको मैं इमेज दिखाता हूँ, ठीक है, exactly this is the coin, और पीछे आप ये इमेज भी देख सकते हैं, और वन टू फाइव डेफिनेटली इंपॉर्टेंट है। देखिए अगर आप बात करें इसकी, ये जो इस्कॉन सोसाइटी है ये exactly international society for Krishna consciousness है। ये किसके द्वारा इसकी स्थापना की गई थी, क्वेश्चन आ सकता है। तो आंसर क्या है इस क्वेश्चन का, श्रीला स्वामी प्रभुपादा है जिनके द्वारा ये जो है सोसाइटी बनाई गई थी। तो फाउंडर ये हैं प्रभुपादा जी, जिनके नाम पर ये पूरे हरे कृष्णा मूवमेंट जो है स्टार्ट हुई। और कहा जाता है कि इस्कॉन जो है ये हमारे भारत के ट्रेडिशन वैल्यूज़ को प्रमोट करता है, ब्रांड एम्बेसडर की तरह काम करता है all over the world. ISKCON ने हाल फिलहाल आज तक में जैसे जितने हमारी भगवत गीता है और बाकी अदर वैदिक लिटरेचर है उनको 89 लैंग्वेज में जो है ट्रांसलेट करके all over the world distribute किया है, जिसकी वजह से हमारा ट्रेडिशन पूरी दुनिया भर में मशहूर हुआ। तो इसके लिए जो है ये प्रमोट करने के लिए वन टू फाइव जो है एक सौ पच्चीस रुपये का सिक्का जो है, ठीक है, इशू किया गया। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज क्विक पॉइंट्स पढ़ते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट क्विक पॉइंट है आज के।
Recently who has become the new director of Indira Gandhi Centre for Atomic Research? तो बी वेंकटेश्वर रमन, वेंकट रमन जो है ये बनाए गए हैं डायरेक्टर, बहुत इंपॉर्टेंट पोजीशन है ये। देखिए हाल फिलहाल में एप्पल और गूगल पेमेंट ऐप को किसने बैन किया है, कौन से देश ने? तो साउथ कोरिया ने बैन किया है। देखिए हाल फिलहाल में इंडियन आर्मी पार्टिसिपेट कर रही है मल्टीनेशनल एक्सरसाइज जैपेट 2021 में। ये कहाँ पे हो रही है एक्सरसाइज? तो ये एक्सरसाइज रशिया में, ठीक है। रिसेंटली इन विच कंट्री? तो रशिया में, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ सकता है। मैंने कल एक क्वेश्चन पूछा था, थोड़ा मुश्किल क्वेश्चन था कि backward and minority community employees federation की स्थापना कब हुई? तो एग्जैक्ट आंसर सभी ने दिया है, अमरदीप ने बिल्कुल अप्रोप्रिएट आंसर दिया है कि 1978 में इसकी स्थापना हुई और इसका मोटो क्या था कि इक्वालिटी को बनाया जाए, कास्ट सिस्टम जो है इसको, जो उसका रूट इरेडिकेशन हो, ठीक है। तो इंपॉर्टेंट है, पूरा डिटेल आप पढ़िया करो, पूरा डिटेल में बच्चे बताते हैं, अलग अलग इन्फॉर्मेशन देते हैं, तो वो आप ज़रूर पढ़ेगा। आज का क्वेश्चन देखिए कि जो सी एच एस एल में आया, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। 1930 में कौन से साइंटिस्ट थे जिनको नोबेल पुरस्कार से सम्मानित किया गया for describing human A B O blood group system? तो कौन से साइंटिस्ट है जिनको ये नोबेल पुरस्कार मिला? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, पूरी डिटेल में बताइए, ब्लड ग्रुप के बारे में बताइए, ठीक है, पीएच वैल्यू बताइए, ये सब चीज़ें आपको, ठीक है, कमेंट बॉक्स में बतानी है। मेरा Telegram channel Aman sir wifistudy, इसे आप सर्च कर लीजिए, ज्वाइन करिए, ठीक है। इसमें आपको बाकी सभी क्लासेस का लिंक मिलता है, PDF मिलता है और वर्ल्ड अफेयर का भी लिंक PDF डेफिनेटली मिलता है, ठीक है। मेरा करंट अफेयर मेगा सीरीज चल रहा है, Unacademy की फ्री क्लासेस देखना बहुत अनिवार्य है। टेन ए एम पे स्टार्ट होता है। अमनदीप शर्मा मेरा प्रोफाइल है, सर्च करिए Unacademy, या फिर आपको वीडियो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक मिलेगा, वहाँ से आप ज्वाइन करिए, ठीक है। Refer code live Aman use करना है एंट्री के लिए, यही रेफर कोड आप प्लस कोर्सेज में यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैं अभी नए बैचेस लेके आ रहा हूँ एसएससी में, मैं आपको कंप्लीट थ्योरी पढ़ाता हूँ और बाकी अन्य किसी भी गोल में आप जुड़ सकते हैं, एसएससी या किसी भी अन्य गोल में, गेट क्लिक करके, refer code live Aman use करके और मंथ सेलेक्ट करके। जब आप 24 मंथ सेलेक्ट करोगे ना तो ऑटोमेटिकली आपकी फीस डाउन हो जाएगी। सारे बेस्ट टीचर्स आपको सभी कंप्लीट टीचर्स मिल जाएंगे, सभी कोर्सेज का एक्सेस हो जाएगा। अभी जो चल रहे हैं, आगे जो आएंगे, पिछले जो जा चुके हैं, सभी कुछ आपको इस रेफर कोड लाइव अमन से एक्सेस हो सकता है। तो आप इसे ज्वाइन करें, सबसे कम फीस दें और ज्वाइन करें, ठीक है। बाकी कॉम्बैक्ट आप सभी के लिए अवेलेबल है, 40 क्वेश्चन आप refer code live Aman use करिए, Unacademy पे होता है संडे को 12 बजे, फ्री टेस्ट सीरीज ऐप पर अवेलेबल है। तो thanks a lot, session को लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। सुबह 6 बजे वर्ल्ड अफेयर के वीडियो सेक्शन में वीडियो आता है, तो इसे आप जरूर देखिए। Thanks a lot for watching.